भारत मौसम विज्ञान विभाग यानी आईएमडी ने उत्तरी, दक्षिण मध्य और दक्षिण पूर्वी भागों के लिए यलो अलर्ट जारी किया है। आईएमडी ने महाराष्ट्र में मानसून की एंट्री की पुष्टि की है और कहा है कि मानसून की उत्तरी सीमा रत्नागिरी, शिमोगा और हासन से गुजर रही थी और अब आगे बढ़ने की उम्मीद है। देरी से शुरू होने के बावजूद मानसून की वर्तमान प्रगति ने राज्य के लिए आशा जगाई है। वर्तमान में पूरा महाराष्ट्र पानी की कमी का सामना कर रहा है। जून की शुरुआत से बहुत कम या कोई बारिश नहीं हुई। आईएमडी ने कहा है कि मानसून 13 जून को उत्तर बिहार में दस्तक देगा। प्राइवेट वेदर एजेंसी स्काईमेट का कहना है कि अगले 24 घंटों के दौरान पूर्वोत्तर भारत में मध्यम से भारी बारिश संभव है। तटीय कर्नाटक, केरल और अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में हल्की से मध्यम बारिश के साथ कुछ स्थानों पर भारी बारिश हो सकती है। तमिलनाडु, कोंकण और गोवा, सिक्किम, उपहिमालयी पश्चिम बंगाल, लक्षद्वीप, उत्तर पूर्व बिहार, हिमाचल प्रदेश के कुछ हिस्सों, उत्तराखंड, पंजाब, हरियाणा और उत्तर पश्चिमी उत्तर प्रदेश में हल्की से मध्यम बारिश संभव है। पंजाब, हरियाणा, दिल्ली और राजस्थान के कुछ हिस्सों में धूल भरी आंधी चलने की संभावना है। आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, छत्तीसगढ़ और झारखंड, ओडिशा, गंगीय पश्चिम बंगाल में कुछ स्थानों पर और मध्य प्रदेश में एक या दो स्थानों पर हल्की बारिश हो सकती है। महाराष्ट्र और गुजरात तट पर तेज हवाएं चल सकती हैं। गुजरात और महाराष्ट्र तट पर समुद्र में ऊंची लहरें उठ सकती हैं। बारिश की गतिविधियां गुजरात के दक्षिणी तट पर शुरू होने की उम्मीद है और धीरे धीरे तेज हो सकती है। मोलतोल इंडिया आपको मानसून से जुड़े अपडेशन समय समय पर देता रहेगा। मोलतोल इंडिया यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर हमें सपोर्ट करें।